हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अभी जो दो आईपीओ चल रहे हैं, जिसके अंदर सबसे पहला आईपीओ है उदय शिव कुमार इंफ्रा का आईपीओ, उसमें अप्लाई करने के लिए आज दूसरा दिन था। तो दूसरे दिन इसको टोटल कितने गुना सब्सक्रिप्शन मिला है और उसके अलावा इसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम कितना चल रहा है वो हम जानेंगे। और उसके अलावा परसों मतलब 23 मार्च को इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए आखिरी दिन है, तो क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है वो भी हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। और कल मतलब 22 मार्च को छुट्टी होगी शेयर मार्केट की शायद, क्योंकि हिंदू नववर्ष लग रहा है, गुड़ी पाड़वा भी कहते हैं, उगाड़ी भी कहते हैं, नवरात्रि भी कहते हैं और झूलेलाल जयंती भी होगी। तो इसके कारण यह है कि कल की तारीख में छुट्टी रहेगी शेयर मार्केट की। और आप सभी को हिंदू नववर्ष की शुभकामनाएं, क्योंकि अभी जो ये वर्ष चल रहा है, मतलब जो भी ये हम तारीख वगैरह लगाते हैं तो सारी जो है इंग्लिश ईयर है। तो अभी हिंदू नववर्ष जो है कल की तारीख 22 मार्च को लगेगा, जिसको कहते हैं चैत्र शुक्ल प्रतिपदा। तो आप सभी को उसकी शुभकामनाएं और आप सभी को इसके बारे में नॉलेज भी होना चाहिए, क्योंकि हमारे हिंदुस्तान का नववर्ष है। फिर दोस्तों बात करेंगे जो ग्लोबल सरफेस का आईपीओ है उसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम कितना चल रहा है और इस आईपीओ की लिस्टिंग भी होने वाली है, तो लिस्टिंग डे पर हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, मतलब इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए। फिर दोस्तों एक अपकमिंग आईपीओ आने वाला है जो कि अदानी की कंपिटिटर कंपनी है, उसके बारे में भी हम डिटेल्स लेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर दबा के रख लीजिए ताकि आपको वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको स्टॉक मार्केट के अपडेट्स और वीडियो के नोटिफिकेशन हाथों हाथ मिलते रहें। और फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाना है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। Angel One पर बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुल रहा है। तो दोस्तों बात करें उदय शिव कुमार इंफ्रा का आईपीओ, उसमें अप्लाई करने के लिए दूसरा दिन था, तो दूसरे दिन ये ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, दो गुना से भी ज्यादा सब्सक्राइब हो चुका है। तो काफी अच्छी बात है कि इसको दूसरे दिन काफी अच्छा सब्सक्रिप्शन मिला है। और कल की तारीख में अगर देखें तो कल की तारीख में ये आईपीओ जो है अंडर सब्सक्राइब था। अंडर सब्सक्राइब इतना छोटा इश्यू साइज होने के बावजूद भी अंडर सब्सक्राइब था, तो काफ़ी चिंताजनक बात थी। और आज की तारीख में ये ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और उम्मीद है कि तीसरे दिन और ज़्यादा सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि आईपीओ का इश्यू साइज छोटा है, इस हिसाब से सब्सक्रिप्शन थोड़ा बहुत तो होना चाहिए। देखा जाए तो अभी काफ़ी कम सब्सक्रिप्शन है, छियासठ करोड़ रुपए का ही इश्यू साइज है। और देखा जाए तो इस आईपीओ के हिसाब से दो गुना से ज़्यादा सब्सक्रिप्शन हो चुका है। और परसों तीसरा दिन भी बाकी है जिसके अंदर और ज़्यादा हमें सब्सक्रिप्शन वगैरह देखने को मिलेगा। इसके अंदर क्यूआईबी पोर्शन सिर्फ 10% का है और रिटेल पोर्शन 60% का है। तो अभी देखा जाए तो क्यूआईबी, एनआईआई और रिटेल पोर्शन सारे पोर्शन जो है ओवर सब्सक्राइब हो चुके हैं। तो ये काफी अच्छी बात है उदय शिव कुमार इंफ्रा के आईपीओ के लिए, तो उसको सब्सक्रिप्शन काफी अच्छा मिला है। अब दोस्तों बात करें इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, तो उसका जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम है 10 से 12 रुपए के बीच में चल रहा है। देखिए दोस्तों ग्रे मार्केट का प्रीमियम जो है सिर्फ एक अंदाजा होता है, एक गैस होता है, मतलब लोग कितना प्रीमियम दे रहे हैं एक शेयर के ऊपर, तो ये सिर्फ एक अंदाजा है, फिक्स नहीं है ये चीजें, तो कभी भी ऊपर नीचे हो सकती है। तो अंदाजन 10 से 12 रुपए के बीच में चल रहा है। 428 शेयर का ये लॉट है, तो करीबन 4000 रुपए से ऊपर का फायदा बता रहा है एक लॉट पर आज की तारीख में। करीब करीब देखें तो 25 से 30% जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है आज की तारीख में।
तो अगर 20 परसेंट से ऊपर होता है तो हम अप्लाई करने के लिए थोड़ा सेफ मानते हैं। पर देखिए दोस्तों, अभी कोविड जैसा टाइम नहीं है, जो कोविड के बाद टाइम था जो आईपीओ एकदम से ग्रोथ कर रहे थे और जो भी ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा था वैसा हमें लिस्टिंग गेंस भी मिल रहा था। पर अभी ऐसा नहीं हो रहा है, अभी उल्टे पुल्टा हो रहा है। मतलब ग्रे मार्केट का प्रीमियम अच्छा होता है तो पर लिस्टिंग अच्छी नहीं देखने को मिलती। किसी का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम नेगेटिव बताता है तो उसकी लिस्टिंग अच्छी हो जाती है। तो उल्टा पुल्टा मामला चल रहा है। तो अभी ग्रे मार्केट के प्रीमियम पर पूरा हमें भरोसे नहीं रहना है। पर ओवरऑल देखा जाए तो डिमांड वगैरह ठीक नजर आ रही है। अब दोस्तों मेन सवाल ये आता है कि इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले लिस्टिंग गेंस के हिसाब से अगर देखें तो ग्रे मार्केट का प्रीमियम ठीक है और आज दूसरे दिन सब्सक्रिप्शन भी इसको ठीक देखने को मिल रहा है। हाँ, मैं श्योरिटी के साथ तो नहीं कह सकता क्योंकि अभी ऐसा माहौल भी नहीं है कि हम श्योरिटी के साथ कहें। मार्केट भी अप्स एंड डाउन काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं मार्केट के अंदर, पर हाँ थोड़े बहुत चांसेस लग रहे हैं कि इसके अंदर लिस्टिंग गेंस मिल सकता है। और बाकी इसका प्राइस बैंड जो है तैंतीस रुपये से लेकर पैंतीस रुपये के बीच में जो इसका प्राइस बैंड है, उसके कारण क्या है कि हो सकता है कि लिस्टिंग वाले दिन काफ़ी बायर्स अट्रैक्ट हो जाएं, क्योंकि प्राइस बैंड दिखने में छोटा नजर आ रहा है। फिर दोस्तों बात करें लॉन्ग टर्म के हिसाब से अब आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, ये उदय शिव कुमार इंफ्रा कंपनी जो है कंस्ट्रक्शन रिलेटेड काम करती है। गवर्नमेंट सारे कॉन्ट्रैक्ट लेती है जिसके अंदर रोड, हाईवेज, कैनाल, मतलब जो नहर वगैरह होती है, ये सारी चीज़ें ये कंस्ट्रक्ट करती है। तो इसका काम बढ़िया है, जो ये कंस्ट्रक्शन सेक्टर का काम है काफ़ी बढ़िया है और इसके अंदर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। कंपटीशन मतलब जो लिस्टेड कंपनियां नहीं, अनलिस्टेड कंपनी से भी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है और लिस्टेड कंपनी से भी काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन है। उस मुकाबले जो ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा छोटी है। फिर अगर फाइनेंशियल्स देखें तो फाइनेंशियल में रेगुलर ग्रोथ नहीं है। फाइनेंशियल के अंदर उतार चढ़ाव, रेवेन्यू प्रॉफिट जो है उतार चढ़ाव वाले हैं। हाँ, हालांकि ये देखा जाए तो ज़्यादा रेवेन्यू के अंदर गिरावट नहीं है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, लॉस मेकिंग कंपनी ये नहीं है, ये अच्छी बात है। डेप्ट है इसके ऊपर, डेप्ट ऐसी कंपनीज पर होता है क्योंकि इनका जो पेमेंट है वो बाद में आता है। जो भी कंपनी का गवर्नमेंट का कॉन्ट्रैक्ट वगैरह लेती है तो पेमेंट जो है धीरे धीरे आता है, तो ऐसी कंपनी पर डेप्ट तो होता ही है। और बाकी बारह सौ नब्बे करोड़ रुपए के ऑर्डर इसके हाथ में है। और प्राइस में देखा जाए तो तैंतीस से पैंतीस रुपए का दिखने में सस्ता है, पर हमने पीई वाइज इसको कंपेयर किया था, इतना ज़्यादा भी सस्ता नहीं कह सकते, ओवरऑल ज़्यादा महंगा भी नहीं है। तो ओवरऑल देखा जाए तो ज़्यादा फैक्टर जो है नेगेटिव नज़र नहीं आ रहे हैं, मतलब अच्छा ही नज़र आ रहा है आईपीओ। अभी देखिए दोस्तों, छोटी कंपनी है तो कुछ भी ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते, इसकी जैसी काफ़ी कंपटीटर कंपनियां भी हमें मिल जाएगी और इतनी भी ज़्यादा सस्ती वैल्यूएशंस पर ये कंपनी हमें नज़र नहीं आ रही है। और जो इसका फाइनेंशियल ग्रोथ है उसके अंदर थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव है। अगर साल दर साल ग्रोथ रहती, जैसे सौ से एक सौ बीस करोड़, एक सौ चालीस करोड़ हर साल ऐसे ग्रोथ रहती तो क्या है कि थोड़ा अप्लाई करने के लिए इजी हो जाता। थोड़ा उतार चढ़ाव भी है तो कंफ्यूजन ज़्यादा है। अभी छोटी कंपनी पर कुछ भी कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी। कोई बड़ी कंपनी होती या कोई रेप्यूटेड मार्केट में कंपनी होती जिसकी ब्रांड नेम अच्छा है, जिसके थोड़े लिंक्स ज़्यादा अच्छे हैं, तो हम क्या है कि सोच सकते थे कि लॉन्ग टर्म में उसको रखा जा सकता है। तो इसके लिए लॉन्ग टर्म के हिसाब से कहना थोड़ा रिस्की नजर आ रहा है क्योंकि छोटी कंपनी है। और बाकी लिस्टिंग गेंस के लिए थोड़ा ठीक है कि जो डिमांड चल रही है उस हिसाब से अप्लाई करने का सोच सकते हैं। बाकी डिसीजन आपको लेना है कि आपको क्या करना है। और इसको टी टू टी सेगमेंट के अंदर रखा जाएगा जिसके अंदर पाँच पाँच परसेंट के अपर सर्किट और लोअर सर्किट लगेंगे।
तो हो सकता है कि जब भी टी टू टी सेगमेंट में रखा जाता है, प्राइस बैंड भी छोटा है, मतलब प्राइस बैंड ज़्यादा महंगा भी नहीं कह सकते, तो पैंतीस रुपये के आसपास है, तो हो सकता है पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगे तो उसके अंदर क्या है कि हमें थोड़ा बहुत फ़ायदा देखने को मिल सकता है। तो बाकी अभी लॉन्ग टर्म में ज़्यादा इरादा नहीं है, लिस्टिंग गेंस के लिए सोच सकते हैं, बाकी डिसीजन आपको लेना है। फिर दोस्तों बात करें ग्लोबल सरफेस के आईपीओ की, तो ग्लोबल सरफेस का जो आईपीओ है उसका अलॉटमेंट सबको मिल चुका है। जिन जिन लोगों के भी आईपीओ अलॉट हुआ है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब दोस्तों मेन सवाल ये आता है कि लिस्टिंग डे पर हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, मतलब इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें या सेल करें। तो बात करें इस कंपनी की, तो ये कंपनी जो है नेचुरल स्टोन की प्रोसेसिंग करती है और क्वार्ट्ज जो है तो क्वार्ट्ज की भी प्रोसेसिंग करती है, मैन्युफैक्चरिंग करती है। क्वार्ट्ज एक टाइल्स टाइप का ही है, मतलब पत्थर जैसा नजर आता है, पर ये पत्थर नहीं होता, ये कोई मिक्स मटेरियल करके बनाया जाता है और काफी अच्छी इसकी शाइनिंग वगैरह होती है और इसके अंदर डिजाइन वगैरह काफी अच्छी मिलती है, तो उसकी भी ये मैन्युफैक्चरिंग करती है। और इसकी दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है जयपुर के अंदर और एक दुबई के अंदर ये लगाने वाले हैं आईपीओ के पैसे से, जो इंजीनियरिंग क्वार्ट्ज है उसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स लगाएंगे। और उसका जो टोटल रेवेन्यू है 99% रेवेन्यू एक्सपोर्ट से आता है, मतलब अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा इसका माल सेल होता है। तो अच्छी भी बात है कि इसको प्राइस अच्छे मिल जाते हैं, पर नेगेटिव बात यह है कि कुछ भी फॉरेन पॉलिसीज या विदेशों के अंदर कोई भी अपने देश के अंदर कुछ भी पॉलिसीज के अंदर चेंजेस आ जाते हैं तो ऐसी कंपनीज पर इफेक्ट पड़ जाता है, टैक्स वगैरह के अंदर, कुछ भी चीज़ों के अंदर। और उसका जो प्राइस बैंड रखा गया है एक सौ तैंतीस रुपये से लेकर एक सौ चालीस रुपये के बीच में। और हमने इसकी पीयर कंपटीटर पोकरना से भी इसको कंपेयर किया था तो ज़्यादा सस्ता नहीं है, मतलब फुल्ली प्राइस्ड है। तो ओवरऑल इसके अंदर भी कोई ज़्यादा नेगेटिव पॉइंट्स नजर नहीं आ रहे हैं। और शुरुआत के अंदर भी मैंने कहा था रिव्यू वाले वीडियो के अंदर सारी चीज़ें क्लियर की थी कि मुझे लॉन्ग टर्म में इसको रखने का कोई ज़्यादा इरादा नहीं है, क्योंकि देखिए दोस्तों ये छोटी कंपनीज है तो छोटी कंपनीज पर अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होती है। बाकी सबसे बढ़िया यही है लिस्टिंग गेंस लेकर एग्जिट हो जाना सबसे बढ़िया है। और इसके अंदर एक पॉजिटिव पॉइंट ये लगा कि ये दुबई के अंदर अपनी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स लगाने वाली है, क्वार्ट्ज को मैन्युफैक्चर करेगी, तो ये अच्छी बात है। हो सकता है आने वाले टाइम में और ज़्यादा ग्रोथ करे, तो ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। पर वैल्यूएशन वाइज अभी भी देखें तो इतनी ज़्यादा सस्ती भी नहीं है। फिर जीएमपी की बात करें तो बारह से तेरह रुपए के आसपास का ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, सौ शेयर का लॉट है तो बारह सौ से लेकर तेरह सौ रुपए के बीच में एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज देखें तो आठ से नौ परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है और इतना अगर लिस्टिंग गेंस मिल जाता है तो बढ़िया बात है। तो दोनों ही आईपीओ ठीक है, ज़्यादा नेगेटिव इन दोनों आईपीओ के अंदर ही नहीं है। और दोस्तों आप लोगों में से किन किन लोगों के अलॉट हुआ है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब दोस्तों बात करें अपकमिंग आईपीओ की, जो कि अदानी की कंपटीटर है, उसके बारे में भी हम जानते हैं। उससे पहले दोस्तों अगर आपके फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाना है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। Angel One पर बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। तो दोस्तों अदानी की जो कंपटीटर कंपनी है वो है IRM Energy. ये कंपटीटर है अदानी गैस की। IRM Energy का जो काम है नेचुरल गैस और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो होती है उसकी सप्लाई करती है, घरों में भी सप्लाई करती है और कार वगैरह के अंदर भी ये चीज़ें काम आती है। तो इसका इश्यू साइज करीब करीब साढ़े छह सौ करोड़ रुपए से लेकर सात सौ करोड़ रुपए के बीच में हो सकता है। और इसने सेबी के पास अपने ड्राफ्ट पेपर वगैरह जमा करा दिए हैं। काफी अच्छी कंपनी है, गुजरात के अंदर भी है, पंजाब, दमन दीव, तमिलनाडु, इन सारी जगह ये कंपनी फैली हुई है। और स्पेशली गुजरात में इसका ज़्यादा काम है। मतलब ये घरों में नेचुरल गैस जो सप्लाई होती है, घरों में जो हम गैस जल, चूल्हा जलाते हैं वो गैस सप्लाई करती है। और इसके अलावा इसके गैस स्टेशन भी है जिसके अंदर कार वगैरह के अंदर ये फीलिंग करती है, रिक्शा वगैरह के अंदर फीलिंग करती है गैस की। तो ये अदानी गैस की कंपिटिटिव कंपनी भी है और कंपनी भी काफ़ी अच्छी है, रेप्यूटेड कंपनी है, जानी मानी कंपनी है। ये कंपनी अगर लिस्ट हो जाती है तो काफ़ी अच्छा लिस्टिंग गेंस वगैरह भी हमें देखने को मिल सकता है। बाकी आने वाले टाइम में पता चलेगा कि ये कैसी वैल्यूएशंस लेके आते हैं, सस्ती वैल्यूएशंस लाते हैं या महंगी वैल्यूएशंस लाते हैं, तो ये आने वाले टाइम में पता चलेगा। तो दोस्तों ये थे सारे आज के आईपीओ के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर दबा के रख लीजिए। बेल आइकन पर दबाने के बावजूद नोटिफिकेशन नहीं मिलते हैं तो Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Free में डीमैट अकाउंट खुलवाना है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। झूलेलाल जयंती, गुड़ी पाड़वा, उगाड़ी और हिंदू नववर्ष की आपको सभी को शुभकामनाएं।